मैं आपको बताने वाला हूँ free website translator plugin के वारे में अगर आप अपने website पे auto translate option लगाना चाहते हैं और अपने website को किसी भी language में automatically translate करवाना चाहते हैं तो ये plugin आपके लिए सबसे best रहेगा आप इस plugin को install कर सकते हो अपने website के लिए अपने wordpress में वो भी बिलकुल free इस plugin का नाम है convey this and this video is sponsored by convey this.com link description में है जाके check out करो features को और अगर आपको plugin directly install करना है तो आप जाके install कर सकते हो तो चलते हैं अपने wordpress website पे और install करते हैं इस plugin को और देखते हैं अपने website पे क्या-क्या features मिलते हैं इस plugin के अदर अगर हम इस plugin को install करते हैं तो तो गैस बिना time waste किये let's get started तो गैस plugin को install करने के क्या करना पड़ेगा वह मैं आपको बताता हूँ तो इसली करना है आपको अपने wordpress website को open और अपने web admin को access कर लेना है और अपने dashboard को open कर लेना है dashboard ओपन करने के बाद गाइस wordpress का dashboard जो आपको open होगा नीची की तरफ आपको plug-in का option मिल रहा होगा अपने plug-in के option पे click करने के बाद add new पे click करना है add new पे click करोगे अब यहाँ पर right side में उपर search bar है वहाँ पे आपको लिखना है easily c-o-n-v-e-y-d-h-i-s convey this आपको easily लिखना है convey this और यहाँ पर plug-in नीची के तरफ शो हो चुका है अब इस plug-in पर आपको इसको install करना है गाइस इंस्तॉल करने के लिए आपको दे रखा है install ना हो पे click करना है install now पे click करने के बाद यहाँ पे guys देखो install हो चुका है अब यहाँ पे activate करना है अपने plugin को तो activate plugin पे click करेंगे activate करते है guys यहाँ पे हमारा plugin activate हो चुका है बट अभी हमारे website पे यह configure नहीं हुआ है क्लिक करने के बाद देख सकते हैं यहाँ पर हमारे website का dashboard खुल चुका है dashboard के अंदर यहाँ पर API का option आ रहा है कि API डालो यहाँ पर नीची के तरफ language का option है तो अब API आपको कैसे मिलेगा API को लेने के लिए आपके left में जो show हो रहा है option इस पर click करना है यहाँ पर देख सकते हो कि आपको फिलप करने के लिए मांग रहा है आपके details को जैसे email address, name, password तो इसको easily fill कर लेते हैं और फिर आगे step को देखते हैं इस form fill करने के बाद next step आपको इमेल verification मांगेगा, email verification में guys जो भी email आपने दिया होगा, उस email पर आपको verification किया होगा, उस verification को आपको verify करना है अपने email, तो मैं अपना email खोल लेता हो जो मैंने email दिया था, तो guys जैसा कि यहाँ पर देख सकते हो, मेरा email खोल चुका है, यहाँ प पैकेज त्सक्रावाइब ओने दे और फ्री पैकेज लेख सकते हैं यहां पर नीचे के तरफ वह स्k्रोल करेंगे हैं तो यहां पर API का option आ रहा है तो अब यह जो API है guys इसको copy करके आपको अपने dashboard में जहाँ पर API option आ रहा है मांग रहा था वहाँ पर फिल करना है तो यह API को मैं copy कर लूँगा, copy करने के बाद मैं अपने dashboard को खोलूँगा, dashboard खोलने के बाद guys अगर आपको option नहीं मिलता है सबसे नीची की तरफ आओगे, इस पर नीची की तरफ आपको देख जाएगा Conway Days का option इस पर click करना है, click करने के बाद के इस तरीके का dashboard खुल जाएगा और यहाँ पर देखो option आ रहा है API की का, तो यहाँ पर API की में वो जो आपने copy किया था उसको यहाँ पर paste करना है पेश करने के बाद नीची के तरफ स्कूल करोईज में तो यहाँ पर स्क्रेक्ण है सेक्शन को है, select your website language अब यहाँ पर अपने website का language select करना है, जिस भी language में अपका website है, मालो आपके website इसका मतलब है कि आपको अपने website को किस language में convert करवाना है जैसे अभी मेरा website English में था तो अब मुझे उसको किस language में convert करना है वो यहां पर सब्सक्राइब करने के बाद करने के बाद यहां पर हमारा काम खतम होता है अब अपने यहां पर मेरा नीची के तरफ प्लग इन यहां से मैं अपने website को किसी भी तरह से ट्रांसलेट कर सकता हूं अब यहां पर मेरा website English में अब मैं इसको Spanish में ट्रांसलेट करता हूंगा इस देखो यह मैंने Spanish में क्लिक किया और यह ट्रांसलेट पे हो गया देख सकते हो कि मेरा website पूरा ट्रांसलेट हो चुका है Spanish में अगर मैं यहां पर इसको कॉपी करके Google Translator में डालूंगा तो इसली मेरको वही चीज बताएगा जो मेरको English में बता रहा था इस प्लगिन के अंदर आपको और भी फीचर मिल जाते हैं वो आपको कैसे देखने हैं वो मैं आपको बताता हूं हम अपने प्लगिन डैश्बोर पे दुबारा सा जाएंगे और यहां पर आपको ऑप्शन जो चीज बंद करनी हैं यहां से हम सारा मैनेज कर सकते हैं कई सारे चीजें जो है प्लगिन की है वो पेड़ है अगर आप उसको अपग्रेट करेंगे तब यहां पे कई सारे चीजों को आप चेंज कर पाएंगे जासे कि यह की जाना कि प्राइबत से उनिंदेट तो आपकर आपके आपको सेट करना परता को प्ला propose अगर आप चाहो तो और फीचर का जो ना चाहते के लिए इससंबी सब्सक्राइन जोडब धाय। आशए्जुरू के सकते वह जोड़ना, फ्री भी बहुत अच्छा है पेड भी बहुत अच्छा है अगर आप री इसका लिंक है इसली जा और डाउनलोड करो अपने लिए अपने वर्डप्रेस website में जाके इंस्टॉल करो इसली आपको आपके व्याइट को किसी भी लैंग्वेज में ट्रांसलेट कर लो तो कैस्ट अगर आपको यह वीडियो सच में अच्छी लग यह तो इस वीडियो को लाइक कीजिए कमेंट कीजिए इस वीडियो में अग कि और लोगों को इस प्लगिन के बारे में पता चल सके और और लोग वर्डप्रेस के बारे में चांद सके तो गाइस मिलते हैं अच्छी सी वीडियो में तब तक के लिए बाब बाई